दोस्त आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल टेक फॉर्मेशन गिवर में दोस्त आज की इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ मोटरोला की एज़ फिफ्टी प्रो फाइफ जी स्मार्टफोन के बारे में दोस्त क्या होगा उसकी प्राइस और उसकी फीचर सारे जानकारी आपको मिलने बला है तो वीडियो को पूरा आखिर तक देखना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर दिजिये आगे आपको टेक्नोलोजी से जुरे और भी बहतरी नई नई फोन की बारे में सारे जानकारी मिलने बला है दोस्त आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइब करने के लिए दोस्त चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्त मोटो की इस डिवाइस बैक ग्लास और एलियोमिनियम फ्रेम के साथ इसका लुग बहुत अट्रैक्टिव लगता है इस फोन को डस्ट और वाटर रेजिस्टेंस से बचने के लिए इसे IP रेटिंग 68 मिली है फोन में OLED टच्स्प्रीन और 165 हर्ट्स रिफ्रेश रिट दिया गया है जो की उसे चलाने में काफी स्मूट फील होगी इसमें HDR10 प्लस डॉल्बी विशन दिया गया है दोस्ट फोन में 6.7 इंच का कवड डिस्प्ले और 1900 निट्स की पीक ब्राइपनेस दिया गया है जो की डिस्प्ले क्लेरिटी को और भी बहतरीन बनाता है फोन की रेजिलूशन की बात करें तो इसमें 10808 और 2400 पिक्सल्स बीस, 9 आस्पेक्ट रेशियो दिया गया है दोस्ट फोन की सुरख्या के लिए इसमें कोनिंग गोरिला ग्लास विक्टिस दो दिया गया है और एंड्रोइट की लेटेस्ट वर्शन OS 14 दिया गया है सबसे खास बात यही की इसमें Qualcomm Snapdragon 8 Gen3 and Reno 750 GPU की प्रोसेसर्स दिया गया है जो की पूरा लेटेस्ट है फोन दो वेरेंट में आता है 8GB RAM, 256GB ROM और 112GB RAM और 512GB ROM दोनों में UFS 4.0 दिया गया है गोस्ट इस फोन की कैमरा की बात करें तो इसमें Triple Main Camera Sensor दिया गया है जिसमें 50MP का Mac Camera, Ultra Wide और Telephoto Rea Camera शामिल है और फ्रंट में 50MP का सिंगल कैमरा दिया गया है इस फोन में USB Type-C, OTG, DisplayPort 1.4 और In-Display Fingerprint Sensor फोन को और भी बहतरीन बनाता है दोस्ट फोन में 4500 की बैटरी दी गई है जो 125W Fast Charging और 50W Wireless Charging को सपोर्ट करती है फोन की प्राइस की बात करें तो ये आपको लगभग 35,000 से 40,000 रुप्ये में मिलेंगे ये संदर फोन आपको अप्रेल महीने की शुरूआत में मार्केट और ओनलाइन शॉपिंग आप में उपलब्ध हो जाएगा दोस्ट वीडियो में बस इतना ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना फिर मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई